स्वीरों में आप देख सकते हैं धान खरीदी केंद्र 36 गड़ राइपूर और जिस तरह से आप देख रहे हैं कि धान खरीदी के लिए अब मुख्यमंत्री साय ने किसानों के हित को देखते हुए डेट बढ़ा दिये और अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ संबादाता मनम मुहन नीताम जुड़ चुके हैं मनमुहन जिस तरह से जो धान खरीदी की डेट बढ़ा दिये वहती संवेदन शीलता दिखाई है मुख्यमंत्री ने और किसानों के हित में फैसला किया है जी या बिल्कुल देखिए सानिसा च्छतिसगर में समर्थन मुल्य में जो धान की खरीदी हो रही है एक नॉवंभर से राकिवोरी या और अंतिम जनवरी के नंतिम में देख तक या धान की खरीदी वनी थी लेकिन किसानों के हीत में मुख्यमंत्री बिश्णु देव साय ने एक बड़ा फैसला लिया है बड़ा नीर्ने लेते हुए किसानों को हीत को देखते हुए अब चार फरवरी तक समर्थन मुल्ले में धान की खरीदी होगी देखिए प्चतिसगर में रिकार्ड तोड जो धान की खरीदी हो रही है और लगातार किसान धान बेच रहे हैं और प्रती एकड़ 2100 रुपया के दर से चार फरवरी तक धान की खरीदी होगी लेकिन सबसे महत्मुर्ण बात यह है सनिशा कि अब तक किसानों को 2100 रुपया के दर से धान का जो मुल्य है उसका जो भुकतान हुआ नहीं हो रहा है लेकिन सबसे अच्छी बात सबसे सुखत ख़वर किसानों के लिए कि आब वो चार फरवरी तक समर्थन मुल्य में धान की बिक्री कर सकते हैं किसान और किसानों के लिए राहत की ख़वर जो की record तोड़ खरीदी के अंतरकत आती है और अब शास्की जो है छुटी के दिन भी अब शास्की कर्मचारी इस काम में जुटे रहेंगे शनिवार रहीवार को भी धान की खरीदी हो सकेगी और यदि हम अब बात कर रहे हैं कि बीते साल में तो बीते साल में 107.53 लाग टन धान की खरीदी का record पहले ही तूट चुका है तो क्या लगता है आपको ये सभी जो चीजे हो रही है विश्णु देव सरकार की चलते हो रही है या इससे पहले भी record तूटे है देखे सबसे मातमूल बात बता दो कि इसके पहले जो भुपेज बगेल की सरकार में किसानों के हित में समर्थन मुले में जो धान की खरीदी होती थी पहले हमने देखा ऐसा निसा कि जो समर्थन मुले की धान की खरीदी दिसंबर माह से होती थी लेकिन पूरो मुख्यमंत्री पूरो ताथकालिक सरकार के द्वारा भुपेश बगेल की सरकार के द्वारा उस तिथी को बढ़ा कर नौवंबर महां से धान की खरीदी होगी इसके इस पूरे तिथी को लेकर इस देट को लेकर बलकि राजमिती भी चर्थिजगर में लेकिन वर्तमान में बिश्नुदेव स्थाय के सरकार ने बड़ा निर्ने लेते हुए किसानों के हित में चार फरवरी तक जो धान की खरीदी होगी उससे कहीं कि किसानों को राहत मिलेगी जो किसान छूट गए थे या फिर जो किसानों को किसी करण बस वह रिदी के इंदर नहीं पहुँच पाया थे वो किसानों के लिए राहत की खबर है अच्छी खबर है देखिए प्रदेश में अब तक 138.78 लाग मिट्रिक टन धान की करीदी हो चुकी है मतलब विश्नुदेव स्थाय का सरकार का मंसा यह है कि किसानों को किसी भी तरीके से कोई परेसानी ना हो कर इस तरीके का जो नेने लिया गया है देर साम कर लिया नेने आया है और मुख्यमंत्री विश्नुदेव साय कि नेने से किसानों को भी राहत मिलेगी और किसानों में खुशी भी है जी निचे दिरूप से आपका बहुत शुक्रिया मनमान इस खबर पर जुड़ने के का परिपालन सुनिष्चित करते हुए किसानों से प्रती एकड़ के मान से 21 क्विंटल धान की खरीदी की जा रही है बता दें आपको 26,85,000 किसानों ने अपना पंजी अनकर आया है